क्या आप जानना चाहते हैं कि हमारे आसपास सराउंडिंग्स में जो वाईफाई नेटवर्क्स हैं उनका पासवर्ड कैसे क्रैक करा जाता है और उसे सिक्योर कैसे करा जाता है? So I Ashish Kumar welcome you all to WsCube Tech, जहां पे मैं आप सभी के लिए वीडियो लेके आ गया हूं वाईफाई password cracking एंड उसको सिक्योर कैसे रखा जाए, दोनों बातों। सो एंजॉय दिस वीडियो। एक बार कि ये है हमारा राउटर जिससे बेसिकली हम कनेक्ट होने वाले हैं। अब यहाँ पे कुछ डिवाइसेस हैं जो इससे ऑलरेडी कनेक्टेड है। ये जो ऑलरेडी कनेक्टेड डिवाइस है, हो सकता है ये कोई मोबाइल हो, हो सकता है ये कोई कंप्यूटर हो, कोई भी डिवाइस हो एक्स वाई जेड, बट ये वाईफाई से या केबल के जरिए सिस्टम से कनेक्ट हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, ये काम कैसे कर रहा है। अगर कोई भी नया यूजर यहाँ पे आता है, एक नया एंड्रॉयड यूजर आया, उसने पासवर्ड लगाया जो उस वाईफाई का पासवर्ड है, और उसने सबमिट बटन पर क्लिक करा। जैसे ही वो सबमिट बटन पर क्लिक करता है, यहाँ से एक फाइल जनरेट होती है और वो जाती है सीधा राउटर के पास। अब ये जो हमारी फाइल है इसको हम कहते हैं हैंडशेक फाइल। ओके, सो इसको हम कहते हैं हैंडशेक फाइल। हैंडशेक फाइल का मतलब हाथ मिलाने वाली फाइल, यानी दो सिस्टम्स के बीच में कम्युनिकेशन यानी कनेक्शन सेटअप करने वाली फाइल है ये। सो ये हैंडशेक फाइल के अंदर बेसिकली वो पासवर्ड मौजूद होता है और ये पासवर्ड यहाँ से जाता है मेन राउटर तक। राउटर उस पासवर्ड को चेक करता है, कंफर्म करता है अगर सही है, देन ये कनेक्शन इसको प्रोवाइड कर देता है, इसको एक आईपी एड्रेस अलॉट कर देगा। एआरपी रिक्वेस्ट ये सारी चीजें तो चलती रहती है, बट यहाँ पे इस तरीके से एक हैंडशेक फाइल भेज के कनेक्शन एस्टेब्लिश करा जाता है। सो, यहाँ पे अब हम क्या कर सकते हैं, कई सारी चीजें जो हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, उनमें से एक अटैक जो आज हम करने वाले हैं वो वाईफाई password cracking का है, जो कि आप कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं। बिकॉज एक बार अगर यहाँ पे जो अटैकर है जो इस सिस्टम से अभी तक जुड़ा नहीं है, पर क्योंकि इसके पास है एक वाईफाई स्टिक जिसके जरिए ये अपने रेंज के किसी भी सिस्टम पे मॉनिटर मोड के जरिए नजर रख सकता है और ध्यान रख सकता है कौन सा सिस्टम क्या कर रहा है, क्या डेटा आ रहा है, क्या डेटा जा रहा है। वाईफाई की जो रेडियो फ्रीक्वेंसी है उसको मॉनिटर मोड की तरह रीड कर सकता है। तो यहाँ पे अब इस डिवाइस के जरिए क्या होगा, ये जो हमारा राउटर है ये राउटर इस हैंडशेक फाइल को कैप्चर कर लेगा। क्यों? क्योंकि इसका मॉनिटर मोड इसको पावर देता है कि बिना उस डिवाइस से कनेक्ट हुए ये बीच में से इस हैंडशेक फाइल को, बिकॉज ये सारा डेटा जो स्निफ कर रहा है ये ऑलरेडी, उस स्निफिंग डेटा में से इस हैंडशेक फाइल को ये कैप्चर कर ले। एंड जैसे ही इस हैंडशेक फाइल को उठा लेगा तो अब ये जो पासवर्ड वाली फाइल है ये आ जाएगी हमारे सिस्टम के अंदर और सेव हो जाएगी डॉट कैप एक्सटेंशन से। सो यहाँ पे डॉट कैप एक्सटेंशन के जरिए फाइल कैप यानी कैप्चर फाइल जो है बेसिकली उसके जरिए सारा जो हमारा पासवर्ड जो बेसिकली जो डेटा था हैंडशेक फाइल का वो सेव हो जाएगा इसके अंदर। एंड अब करना क्या है, ये कैप फाइल कोई भी ऑफलाइन किसी भी जगह से क्रैक कर सकता है, यानी इसके अंदर अगर पासवर्ड आ गया है, इसके अंदर इनक्रिप्टेड पासवर्ड है, आपको क्या करना है, उन हैशेस को बस क्रैक करना है। एंड क्रैक करने के लिए आप दुनिया के किसी भी कोने में हो, जिसके पास भी फाइल पहुंचेगी वो कहीं भी बैठा है इस वाईफाई के पासवर्ड को इजीली क्रैक कर सकता है। सो ये है प्रोसेस जो अभी आज हम करने वाले हैं। इसके अलावा और कई टेक्निक्स है, तो एक बार इस प्रोसेस को अच्छे से समझेगा, कैसे एक अच्छी वर्ड लिस्ट लेंगे, कैसे इस पासवर्ड को क्रैक कर सकते हैं, ये सारी चीजें हम प्रैक्टिकली देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं और चलते हैं हमारी काली मशीन की तरफ। सो यहाँ पे हमारी जो काली मशीन है वो हमने ओपन कर दिया। उम्मीद आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching this video and do like, share and subscribe.